जय हिंद, जय हिंद सबको, जय हिंद भाई। क्या वो आया नहीं अभी तक? राहुल जी अभी तक आया नहीं, आ जाए तब ना स्टार्ट करें। चलिए, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद सबको भाई, जय हिंद। तो बैठे बैठे क्या करोगे, करना है कुछ काम, शुरू करो अंत्याक्षरी लेके प्रभु का नाम। स्थिति यही है कि बाबा का मन डोल नहीं रहा है, लेकिन अब जो सीन बन रहा है कि बाबा भी हो सकता है डोलें, और डोले तो एग्जाम इस साल तो होगा, ये तो कंफर्म है। और बाकी दूसरा उद्देश्य ये है क्योंकि देखिए प्रैक्टिस बैच चलाना बड़ा कठिन काम होता है, कठिन नहीं बहुत कठिन, पढ़ाने से ज़्यादा मेहनत वाला काम होता है। लेकिन ये चुनाव का मौसम में है तो आप लोग चुनाव में बहक ना जाएं, तो ये उद्देश्य है हमारी मेहनत आपकी मेहनत दोनों की मेहनत बेकार ना हो जाए। इस उद्देश्य से 10 कदम, ज़्यादा आपको परेशान नहीं करेंगे, डेली पर डे बस 10 क्वेश्चंस आपके पास जाना होगा। बहुत ही मामूली सा एक मतलब जो टाइपिस्ट का है, क्योंकि अभी बीपीएससी में तो पूरा फ्री में करा दिया गया, अब संस्थान वालों ने हाथ जोड़ लिया कि सर ऐसे कैसे काम चलेगा, ठीक, कहाँ से टाइपिस्ट को देंगे, कैसे क्या करेंगे भाई। <clears throat> तो उनकी भी समस्या जायज है, नाजायज नहीं है। आप भी इतने बड़े हैं कि इस बात को आप बेहतर समझ सकते हैं, और आप लोगों में से कई सारे पढ़ा भी रहे हैं, इन चीज़ों को आप झेलते भी होंगे। तो एक बहुत ही मामूली सा आपको रखा गया है <clears throat> कि आराम से बाकी नए बैचेज आपके स्टार्ट हो रहे हैं, हुए ही हैं 2 दिन पहले ही, चंडीगढ़, उड़ीसा, हरियाणा, दिल्ली, बिहार, मध्य प्रदेश का। और <clears throat> चलिए क्वेश्चंस पे आए। इसमें जो आपका है बहुत ही ऐप पे क्लासेस ही चलेंगी, सैटरडे सैटरडे यूट्यूब पे जैसे चलता है वो आपका चलता रहेगा। तो रेगुलरिटी के लिए बहुत जरूरी है, कितना भी हम पढ़ लें, कितना भी कर लें, जहां टच से हटेंगे समस्याएं वहीं पे स्टार्ट हो जाती है, तो सारी मेहनत बेकार है। तो लेकिन <clears throat> तो अब वो समय आ गया कि थोड़ा सा आपको जागना पड़ेगा, थोड़ा सा चुनाव में बहकना नहीं है आपको, आपको अपने लक्ष्य पे ध्यान केंद्रित किए रहना है। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन, इसी टाइप का क्वेश्चन जैसा आपके एग्जाम में पूछा जाता है उसी टाइप का क्वेश्चन इसमें रखने का प्रयास किया जाएगा, थोड़ा बहुत लेवल अप करके, थोड़ा सा, मतलब अगर 10 क्वेश्चन करा रहे हैं तो 8 क्वेश्चन उसी लेवल पर रहेगा, 2-4 क्वेश्चन हो सकता है कि थोड़ा सा अप लेवल का आपका रहे। तो जल्दी से एक बार लाइक कर दें।
<clears throat> क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, जो आपकी शिकायत है वो भी मैंने दूर कर दिया। हिंदी में क्वेश्चंस रहेगा इस टेस्ट सीरीज में, दस का दम में। पहले इंग्लिश में रहता था, हिंदी में ट्रांसलेट करता था, अब हिंदी में रहेगा और इंग्लिश में ट्रांसलेट आपका होगा ये क्वेश्चन। तो पहले का दो समानांतर समतलों two x plus y plus two z बराबर आठ तथा four x plus two y plus four z plus five is equal to zero के बीच की दूरी क्या है? पहला ऑप्शन है तीन बटा दो, दूसरा है पांच बटा दो, तीसरा है सात बटा दो और चौथा है नौ बटे दो। उमेश प्रजापति जी ने सी बोला है, वीएल मौर्य जी ने भी सी बोला है, दो लोगों ने आंसर दिया है। वीएल मौर्य जी सात बटा दो, और लोग भी जल्दी जल्दी आंसर दें। <clears throat> दिव्यांशी अस्ता, हाँ बिल्कुल सही। क्या होता है प्लेन का ये फार्मूला, फार्मूला भी हम लोग रिवीजन करते चलेंगे कि A one x plus B one y या सीधे सीधे A x plus B y plus C z plus D one बराबर जीरो और A x plus B y plus C z plus D two बराबर जीरो हमारा। तो इन दोनों के बीच जो डिस्टेंस का सूत्र है D one minus D two upon root under A square plus B square plus C square, ये सूत्र है। तो इस फॉर्म में पहले इसको लाना होगा, तो two x plus y plus two z minus आठ बराबर जीरो और इसको दो से भाग दें तो two x plus y plus two z plus five by two is equal to zero. तो आंसर क्या, minus eight minus five by two under root two plus sorry under root दो का स्क्वायर चार प्लस एक प्लस चार हमारा, तो आठ दो दस, आठ दूना सोलह, पाँच इक्कीस बटे छः यानी कि सात बटा दो। बहुत ही आसान सा सवाल, एकदम आसान से सवाल, पहले का सी एकदम सबका सही है। भूपेंद्र कुमार जी, संदीप अस्थाना जी, सलिकराम वर्मा जी, यदुनंदन शुक्ला जी, एकदम एकदम सबका सही सही है। <clears throat> चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरे पे आते हैं। वर्तमान में एक फर्म 2000 नग बना रही है, वर्तमान में एक फर्म 2000 नग बना रही है। यह अनुमान लगाया गया है कि अतिरिक्त कामगारों की संख्या x के सापेक्ष, मतलब अतिरिक्त कामगार रखा गया है तो x के सापेक्ष उत्पादन P के परिवर्तन की दर, P के परिवर्तन की दर dP by dx is equal to hundred minus 12 रूट एक्स द्वारा प्रदत्त है। यदि फर्म में 25 कामगार अधिक लगाती है, यदि फर्म 25 कामगार अधिक लगाती है तो नगों के उत्पादन का नया स्तर क्या होगा? नगर जो नग है, जो अब अब जो प्रोडक्शन होगा हमारा, ठीक, 25 अगर मजदूर ज्यादा लगा दें, लेबर ज्यादा लगा दिया जाए हमारा, तब न्यू पोजीशन क्या होगी, मतलब कितना वो प्रोडक्शन होगा वो आपको बताना है। 2500 है, 3000 है, 3500 है और 4500 है। जल्दी से एक बार बताएं सेकंड नंबर का। इस तरह का प्रॉब्लम थोड़ा सा समझने में होता है आसान ही आपका, लेकिन थोड़ा सा टाइम क्वेश्चंस पढ़ने में जरूर लगा देता है। तो जल्दी से बताएं क्या होगा दूसरे का। दूसरे का जल्दी से बताया जाए क्या आंसर होगा। अब हिंदी वाली समस्या बहुतों की थी, वो दूर हो गई होगी उम्मीद करते हैं। <clears throat> जल्दी से बताया जाए सेकंड का क्या होगा। सेकंड का आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। <clears throat> यहां पर क्या है, डिफरेंशियल इक्वेशन है, तो इसका ये क्या हो जाएगा, dp hundred minus twelve root x d x. दोनों साइड हम क्या कर दें, इंटीग्रेट कर दें, तो p बराबर कितना आ जाएगा, हंड्रेड एक्स ट्वेल्व एक्स पर पावर तीन बटा दो, तीन बटा दो और प्लस कितना c, plus कितना c हमारा। अब एक भी कामगार नहीं बढ़ाया गया है तब कितना बना रहा है, 2000 बना रहा है, तो P का मान 2000 और x की वैल्यू तो जीरो, मतलब C बराबर कितना हो जाएगा, 2000 आएगा। C बराबर कितना हो जाएगा, 2000। अब हमारा कितना था P, hundred x minus twelve x पर पावर तीन बटा दो और दो बटा तीन, ऊपर जाके क्या हो जाएगा, दो बटे तीन प्लस दो हजार हमारा। अब क्या कह रहा है, x का वैल्यू जब 25 25 कामगार एक्स्ट्रा रखे जाए तब p का मान कितना, तो ये हो गया 2500, तीन चौक बारह आठ, पच्चीस पर पावर तीन बटा दो कितना आ जाएगा, एक सौ पच्चीस और प्लस कितना दो हजार, तो पैंतालीस सौ, पैंतालीस सौ माइनस एक हजार यानी कि कितना पैंतीस सौ। मतलब अगर पैंतीस पच्चीस मजदूर और एक्स्ट्रा लगा दिया जाए, अगर और एक्स्ट्रा लगा दिया जाए, हमारा जितना प्रोडक्शन 2000 था, अगर 25 मजदूर एक्स्ट्रा बुला लेगा तब प्रोडक्शन जो हो जाएगा वो कितने का हो जाएगा, 3500 करने लगेगा। कितना करने लगेगा, 3500 करने लगेगा। हाँ, 22 <clears throat> दूसरे का भी सी। समझ में आई बात? तो कठिन नहीं है, एकदम आसान सा ही सिंपल सा डिफरेंशियल इक्वेशन का सवाल है, बस लंबी चौड़ी कहानी है। इस तरह का सवाल हमेशा थोड़ा सा मतलब टाइम लेता है, लग तो जाता है लेकिन थोड़ा सा टाइम लेता है। <clears throat> क्लियर है, समझ में आया सबको या कोई दिक्कत है जल्दी से एक बार बताएं।
और इस तरह का सवाल अक्सर आपके एग्जाम में पूछा गया है, सब खास करके केवीएस, ईएमआरएस वगैरह में ज्यादा पूछता है इस तरह का सवाल। क्लियर है सबका या कोई दिक्कत है? जल्दी से एक बार बताएं तो फिर अगले सवाल की ओर बढ़ें। जल्दी से एक बार आप लोग आदेश करें, क्लियर है लिख दें, तब फिर अगले सवाल की ओर बढ़ेंगे। M M Mishra ji sir, ji sir, ji sir. चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड पे पहुंचे। तीसरा, माना ए तथा बी दो समुच्चय हैं जिनमें क्रमशः दो अवयव तथा चार अवयव हैं। दो अवयव तथा चार अवयव हैं। ए क्रॉस बी के उन उपसमुच्चयों की संख्या, ए क्रॉस बी के उन उपसमुच्चयों की संख्या बताना है जिनमें तीन अथवा अधिक अवयव हैं। ए में दो अवयव, बड़ा बहुत बार पूछा हुआ सवाल है आपका, तो एकदम आसानी से आप बता सकते हैं। जल्दी से इसका आंसर बताएं। कई बार आपके एग्जाम में भी पूछा, मतलब एक दो बार पूछ चुका है डिफरेंट एग्जाम में, थोड़ा सा बदल करके एक आध बार पूछा था, एक आध बार इसी सवाल को नंबर ऑफ रिलेशंस के टर्म में पूछ लिया था। यहां पर सीधा सीधा है आपका। जल्दी से बताएं क्या होगा। पहला आंसर है दो सौ छप्पन, दूसरा आंसर है दो सौ बीस, तीसरा आंसर है दो सौ उन्नीस और चौथा आंसर है दो सौ ग्यारह। तो तीसरे का जल्दी से बताएं क्या होगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर थ्री का, तीसरे का भी सही, अयोध्या प्रसाद जी। हाँ, तो ए में कितने सदस्य हैं भाई? ए में दो सदस्य है और बी में कितना है? चार सदस्य है। तो ए क्रॉस बी में कितना हो जाता है? क्रॉस में मतलब दोनों में जितना जितना उसी को मल्टीप्लाई कर देंगे, आठ हमारा। अब मतलब ए क्रॉस बी में कितना आठ सदस्य है। हमसे पूछ क्या रहा है, अब इसके ऐसे उपसमुच्चयों की संख्या जिसमें तीन या अधिक, मतलब तीन या तीन से ज्यादा अवयव हो। तो अवयव मतलब कितना, eight C three plus eight C four से लेकर के एट सी एट तक। यही एक अब जीरो अवयव वाला एट सी जीरो उपसमुच्चय होगा, एक अवयव वाला एट सी वन होगा, दो अवयव वाला एट सी एट होगा हमारा। लेकिन हमें चाहिए क्या, तीन या तीन से ज्यादा, तीन या तीन से ज्यादा। सचिन जी सी बराबर दो हजार तो दिया ही था ना भाई। हम्म। अरे मेरे भाई इतना देर देर में पूछेंगे तो कैसे काम चले। यहां दो हजार दिया था ना, x का मान जब जीरो तो p का मान दो हजार, तो p का मान यहां दो हजार रखा, x का मान जीरो तो ये भी जीरो ये भी जीरो, तो c बराबर दो हजार ही आएगा ना। जब एक भी एक्स्ट्रा कामगार नहीं है तो दो हजार तो बन ही रहा था, दो हजार नग तो प्रोडक्शन हो ही रहा था। अब एक्स मजदूर जब एक्स्ट्रा आ जाएगा तो उसके लिए ये डिफरेंशियल इक्वेशन दिया था ना मेरे भाई, मतलब x बराबर जीरो जितना पहले से मजदूर है, ठीक, बिना एक्स्ट्रा लगाए जो है वो कितना दो हजार बन ही रहा था ना। तो x बराबर जीरो होने पे p बराबर दो हजार है, तो x बराबर पच्चीस होने पर p कितना होगा ये पूछ रहा था हमसे। <clears throat> थोड़ा सा ठीक। अब इसको करेंगे तो हम लोग फार्मूला क्या जानते हैं, N C zero plus N C one plus N C two up to N C N का फार्मूला टू पर पावर एन होता है, यानी eight C zero plus eight C one plus eight C two plus eight C three से लेके एट सी एट तक का वैल्यू दो पर पावर आठ। हमें चाहिए क्या, eight C three plus eight C four से लेके एट सी एट तक, तो टू पर power eight minus eight C zero eight C one eight C two, तो दो पर पावर आठ दो सौ छप्पन, एक आठ और एट सी टू का मान अट्ठाईस, तो अट्ठाईस आठ छत्तीस एक सैंतीस, दो सौ छप्पन माइनस सैंतीस यानी दो सौ उन्नीस, मतलब तीन या तीन से ज्यादा सदस्य की बात है हमारा। हाँ आज मिक्स ही है, मंडे से, सॉरी मंडे से इसका पहले टॉपिक वाइज आपको शेड्यूल दे देंगे, हर में तीन तीन आपका होगा आपका, <clears throat> ठीक, जैसे ग्रुप थ्योरी का तीन होगा, ठीक, डिफरेंशियल इक्वेशन का तीन होगा, क्योंकि दस का दम है, एक दिन में दस ही क्वेश्चन, ज्यादा चुनाव के वक्त बोझ नहीं देंगे, अभी और भी तो काम करना है आपको, चुनाव प्रचार भी तो करना होगा, ठीक, तो ज्यादा बोझ नहीं दिया जाएगा, पर डे टेन क्वेश्चन, नाम ही इसका है दस का दम, ठीक। अब इसमें अभी कुछ छूट भी चल रही है आपको, अभी पहले से लेकर के सौ स्टूडेंट्स तक की फीस पांच सौ रुपया की छूट है, मतलब नौ सौ निन्यानवे ही है, ठीक। एक सौ एक से दो सौ बच्चा तक जब होगा तो वो बारह सौ निन्यानवे, और इसके बाद अगर हो जाएगा तो सीधे सबके लिए चौदह सौ निन्यानवे हो जाएगा। तो इसमें आपका लगभग पैंतालीस पचास कल ही बच्चे इनरोल हो चुके हैं, तो आज कल तक का मौका है इतने में, अदरवाइज फिर उसी हिसाब से आपका बढ़ता चला जाएगा। तो इस हिसाब से ध्यान से करते हुए, बस ये इंगेज करने के लिए बहुत ज्यादा नहीं होता है, बहुत मामले इतना ही ऑफलाइन में पढ़ते तो शायद इसका पचास गुना सौ गुना होता। ये आपका वही लिया जा रहा जो इनका संस्था का मेंटेनेंस का बहुत सारा चीज होता है, कॉस्ट होता है आपका, <clears throat> ठीक। पुराने बच्चों के लिए और कम है, पुराने बच्चों के लिए और कम है। आप कम छियानवे अट्ठाईस पंचानवे बिरानवे सैंतीस पे कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सअप कर सकते हैं। <clears throat> चलिए अगले की बात करें, यदि रेखाएं x minus two upon one is equal to y minus three upon one is equal to z minus four upon minus k तथा x minus one upon k बराबर y minus four upon two is equal to z minus five upon one समतलीय हैं, तो k का मान कितना होगा? तो k का मान कितना है ये आपसे पूछा जा रहा है। K की वैल्यू कितना है?
ओल्ड स्टूडेंट के लिए और कम फोन कर लो, पढ़ ले मेरे भाई, नंबर दिया है छियानवे अट्ठाईस पंचानवे बानवे सैंतीस पे कॉल कर लीजिए। ओल्ड स्टूडेंट्स के लिए और कम है, और कम क्या, बहुत कम है। दिव्यांशी अस्थाना जी, चलिए जल्दी से बताइए क्या होगा। ये दोनों स्ट्रेट लाइन कोप्लेनर है, समतलीय है, तो के का मान कितना है? तो कोई भी मान संभव है, केवल एक मान संभव है, केवल दो मान संभव है, केवल तीन मान संभव है, केवल तीन मान संभव है। बैच की टाइमिंग रात आठ से नौ रहेगा, बैच की टाइमिंग ये रात आठ से नौ रहेगा, एकदम सब तरफ से फुर्सत होने के बाद। <clears throat> जल्दी से एक बार बताइए, चौथे का भी सी, चौथे का भी सबका आंसर सी ही आ रहा है क्या संदीप? तो क्या होगा इसके लिए? दो माइनस एक एक, तीन माइनस चार माइनस एक और चार माइनस पांच माइनस एक, एक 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 माइनस के, के टू वन बराबर कितना? जीरो, यानी वन क्या हो जाएगा? वन प्लस टू के, इस डिटर्मिनेंट्स को सॉल्व कर ले, plus one k into minus k square, sorry one into one one plus k square और फिर माइनस वन करेंगे तो कितना आ जाएगा? टू माइनस के बराबर कितना? जीरो, यानी one plus two k one plus k square minus two plus k is equal to zero, तो two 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 cancel, k square plus three k बराबर जीरो, तो के का मान एक जीरो आ जाएगा और एक माइनस तीन, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। तो केवल दो मान संभव, केवल क्या दो मान संभव, चौथा का भी ऑप्शन नंबर सी। ये बहुत पूछता है क्वेश्चंस आपका ये एग्जाम। तो दो लाइन अगर दिया है x minus x one upon a one, y minus y one upon b one, z minus z one upon c one, x minus x two upon a two, y minus y two upon b two और z minus z two upon c two, ये दोनों लाइंस के कोप्लेनर होने का कंडीशन क्या होता है? कोप्लेनर होने का कंडीशन जो है वो क्या है कि x one minus x two, y one minus y two, z one minus z two, a one b one c one और a two b two c two, ये क्या होना चाहिए? जीरो के बराबर। ये जीरो के बराबर होगा तभी जाकर के ये दोनों रेखाएं, दोनों लाइन जो होगा वो क्या होगा? कोप्लेनर होगा। तो वही कंडीशन हमने यहां लगाया।
दो माइनस एक एक, तीन माइनस चार माइनस एक, एक्स टू चार है, एक्स वन चार है, एक्स टू पांच है, चार माइनस पांच माइनस एक, A one A two A, A one B one C one, one one minus के और A two B two C two, तो के टू वन हमारा। इसको सॉल्व कर दिया, क्वाड्रेटिक बना है तो के के केवल कितना, दो मान के लिए हमारा। हाँ ठीक है, ए नहीं, सचिन कुमार जी, धर्मेंद्र जी गलत है, जिन्होंने सी बोला है वो सही, उमेश प्रजापति ने सही बोला है, के बराबर जीरो कॉमा माइनस तीन एकदम सही। तो केवल तो वैल्यू नहीं पूछ रहा था, कितने मान के लिए होगा ये पूछ रहा था, कितने मान के लिए होगा ये पूछ रहा था। इसका कॉन्सेप्ट मतलब प्रैक्टिस कराने का मतलब कि साथ ही साथ कॉन्सेप्ट भी याद दिलाना है, यही तो मैं आता तो सबको है हमारा, लेकिन बीच बीच में क्या हम भूल जाते हैं, तो प्रैक्टिस इसीलिए करते रहना होता है हमारा कि वो चीजें हमारे क्या मेमोरी में रहे, रिवीजन हमारा होता रहे बार बार। अब बाबा कब तक रिवीजन कराएंगे ये ना पता, ऐसे उम्मीद है कि अब रिवीजन ना कराएंगे, सितंबर तक या अक्टूबर तक आपकी परीक्षा हो सकती है। <clears throat> चलिए, यदि सदिश ए बी बराबर three I plus four K और ए सी बराबर ए सी बराबर फाइव आई के minus two J plus four K है, त्रिभुज ए बी सी की भुजाएं हैं, तो ए से होकर जाने वाली जाती हुई माध्यिका की लंबाई क्या है? ए से होकर जाती हुई माध्यिका की लंबाई क्या है ये आपको बताना है। क्या है? रूट अठारह है, रूट बहत्तर है, रूट तैंतीस है, रूट पैंतालीस है हमारा। जल्दी से बताइए पांचवें नंबर का क्या होगा, पांचवें नंबर का क्या होगा जल्दी से बताया जाए। Question number five, question number five का क्या होगा <clears throat> जल्दी से बताया जाए भाई, जल्दी से बताएं, देखें कौन बताते हैं इसका आंसर। बड़ा आसान सा सवाल है, अब कितनों को याद है इसका कॉन्सेप्ट ये थोड़ा सा देखना होगा। किसी त्रिभुज एबीसी की भुजा एबी और भुजा एसी वेक्टर फॉर्म में दिया हुआ है, तो ए से होकर के जाने वाली माध्यिका क्या है, ए से होकर के जाने वाली माध्यिका क्या है ये पूछ रहा है। User ID three, Divyanshi Asthana C, Amit Yadav ji C, Niharika Kumari ji C, हाँ हाँ एकदम एकदम। क्या होता है कि ये सदस्य है ए बी और सी, डी अगर मान लिया इसका मिड पॉइंट है, तो क्या कॉन्सेप्ट होता है, ये यही माध्यिका हो जाएगा। तो vector A B plus vector A C बराबर कितना, टू वेक्टर ए डी होता है। ये इस सूत्र से रिलेटेड अक्सर आपसे सवाल पूछता है। इन दोनों का सम जो होता है वो मीडियन के डबल के बराबर होगा, तो बस यही लगा देना है। तो टू वेक्टर ए डी मतलब इन दोनों का सम, तो पांच तीन आठ आई कैप, ठीक, minus two J cap और चार चार आठ के कैप हमारा। तो वेक्टर ए डी हमारा कितना हो जाएगा, four I cap minus J cap plus four K cap. तो लेंथ पूछ रहा है, तो इसका लेंथ कितना हो गया, सोलह प्लस एक प्लस सोलह, यानी कि कितना, रूट थर्टी थ्री हमारा। बस इस सूत्र का सारे कहानी था, बाकी तुरंत का ही सवाल था हमारा था, एकदम सही है। वी एल मौर्य जी, वरदान, वंदना भारती, अयोध्या प्रसाद, सलिकराम वर्मा, यूजर आईडी, संदीप अस्थाना, दिव्यांशी अस्थाना, हाँ एकदम सही, एकदम सही, एकदम सही है। चलिए छठे नंबर की बात करें, वास्तविक संख्या के जिसके लिए जीरो एक में समीकरण two x cube plus three x plus K बराबर जीरो के दो भिन्न वास्तविक मूल हो, ठीक, के का मान क्या होगा जिसके लिए जीरो से वन के बीच में इस समीकरण के दो भिन्न वास्तविक मूल हों, एक तथा दो के बीच में स्थित, दो तथा तीन के बीच में स्थित, माइनस एक तथा जीरो के बीच में स्थित, दो मूल संभव नहीं है। छठे नंबर, छठे का जल्दी से बताएं क्या होगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स का जल्दी से बताया जाए। <clears throat> देखें क्वेश्चन नंबर सिक्स कौन बताते हैं। आज अयोध्या भैया महेंद्र बाबू बहुत खुश होंगे, वाह सर हिंदी में क्वेश्चन है, बहुत कोसते सर हिंदी में क्वेश्चन, हिंदी में क्वेश्चन। तो आज चलिए इस बार दस का दम में क्वेश्चन हिंदी में ही रहेगा, दस के दम के क्वेश्चंस हिंदी में ही रहेंगे। मतलब क्या कह रहा है, value of k for which equation two x cube plus three x plus k is equal to zero has two different values between zero to one in open interval zero to one. Dharmendra ji C, किसका सी बता रहे हैं, पांचवें का तो सी सही है, छठे का क्या होगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स का क्या होगा ये आपको बताना है। Question number six, question number six का क्या है, देखें कौन बताते हैं question number six. Sir D, Shikha Rani ji D बता रही हैं, और लोग भी जल्दी से बताएं। शिखा रानी जी डी बता रहे हैं, डी लग रहा है। अच्छा V L Maurya ji D. F of x बराबर क्या है, two x cube plus three x plus K. तो अगर आप एफ डैश एक्स करोगे तो ये क्या आ जाएगा, six x square plus three. ये तो ऑलवेज ग्रेटर देन जीरो है, जीरो से ज्यादा ही हमेशा होगा। तो इसका मतलब क्या, F dash x always increasing function है हमारा, ठीक, ऑलवेज इंक्रीजिंग फंक्शन है, तो इसका रूट तो होना नहीं है, इसका कोई रूट मिलेगा नहीं। अब मीन वैल्यू लैग्रांजे थ्योरम में क्या करते हैं, ठीक है, लैग्रांजे थ्योरम के, sorry, Rolle's theorem, Rolle's theorem क्या कहता है हमारा कि अगर ए से बी के बीच में फंक्शन कॉन्टिन्यूअस हो, कॉन्टिन्यूअस हो, ए से बी के बीच में डिफरेंशिएबल हो हमारा, और एफ ऑफ ए बराबर एफ ऑफ बी हो, एफ ऑफ ए बराबर एफ ऑफ बी हो, ठीक, तो एफ ए से बी के बीच में कम से कम एक बार एफ डैश एक्स बराबर जीरो जरूर होता है, या फिर कह सकते हैं एफ ऑफ एक्स के दो रूट के बीच में एफ डैश एक्स का कम से कम एक रूट जरूर होता है। इससे क्या है, कोई भी समीकरण है तो एफ ऑफ एक्स के दो रूट अगर है हमारा तो एफ डैश एक्स का कम से कम एक रूट जरूर होगा, उस इंटरवल में एफ डैश एक्स का कम से कम एक रूट जरूर होगा। तो यहां अगर बात करें इस सवाल की तो कहां गया, ये तो जीरो का भी होगा नहीं, इसका कोई रूट आ ही नहीं रहा। तो जब एफ डैश एक्स का एक भी रूट नहीं है तो एफ ऑफ एक्स का दो रूट कहां से आ जाएगा? अगर एफ ऑफ एक्स का दो रूट होने के लिए एफ डैश एक्स का तो एक रूट होना ही चाहिए ना। यहां f dash x six x square plus three आया, ये कभी जीरो होगा ही नहीं, मतलब एफ डैश एक्स का कोई रूट नहीं है। तो अगर एफ डैश एक्स का कोई रूट नहीं है तो एफ ऑफ एक्स का दो रूट तो कभी संभव हो ही नहीं सकता है। तो यही है, दो मूल संभव नहीं है, इस समीकरण का दो मूल नहीं आएगा। आंसर क्या होगा, डी वाला होगा हमारा। क्लियर है, समझ में आई बात सबके? थोड़ा सा आसान सवाल ही है लेकिन थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल सवाल। अब हवा यहां कहीं से नहीं लग रही है कि रोल्स थ्योरम का कॉन्सेप्ट यहां लग गया, ठीक। क्लियर है, समझ में आया सबको? छठे का डी, हाँ कम ही आंसर आया था। वीएल मौर्य जी ए क्या सोच करके बोले ये नहीं समझ में आया मुझे, ए क्यों बोला उन्होंने मुझे नहीं समझ में आया। तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा। क्लियर है, कोई डाउट है किसी को? जल्दी से एक बार बताएं, जल्दी से एक बार बताएं। एक रोल्स थ्योरम का ये भी एक कॉन्सेप्ट आप याद रख सकते हो। In between two roots of f of x is equal to zero there exist one root of f dash x बराबर जीरो। एफ ऑफ एक्स के दो मूल के बीच में एफ डैश एक्स का एक मूल होगा, एफ ऑफ एक्स के तीन रूट के बीच में एफ डैश एक्स का दो मूल होगा, एफ डबल डैश एक्स बराबर जीरो का एक मूल होगा। एक एक क्या होता है, घटता जाता है, एक एक क्या होता है, घटता जाता है हमारा। <clears throat> चलिए क्वेश्चन नंबर सात में पे, हाँ बहुतों का सही भी था। श्रेणी 0.7, 0.77, 0.777 के प्रथम 20 पदों का योग क्या होगा? प्रथम, ये तो एकदम ट्रिकी सवाल है।
एकदम ट्रिकी सवाल है, छठे का जल्दी से एक बार बताएं। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या होगा जल्दी से बताया जाए। देखें कौन बताते हैं question number six. Question number six कौन जल्दी से बताते हैं, जल्दी से बता देखें किनको ट्रिक याद है, किनको ट्रिक याद है इसका। <clears throat> क्या फॉर्म इसका ट्रिक बताए थे कि zero point A, zero point A A, zero point A A A इस तरह से रहे तो एन टर्म्स का सम कितना होता है, A by eighty one nine N minus one plus ten पर पावर माइनस एन होता है हमारा। तो यहाँ ए की जगह कितना दिया है, सात दिया है, तो सात बट्टे इक्कीस कितने पद का पूछ रहा है, बीस का, तो एन की जगह बीस, एक सौ बीस माइनस एक्स, टेन पर पावर माइनस बीस, तो कितना हो गया सात बटे इक्यासी, one seventy nine plus ten पर power minus twenty, option number C. और सातवें का भी ऑप्शन, अरे इसमें भी गलत कर दे रहे हैं भाई, याद रखिएगा अगर जीरो पॉइंट पांच, जीरो दशमलव पांच, बस बस एक ही जगह खाली पांच रख देना हमारा, जीरो दशमलव आठ है, जीरो दशमलव आठ आठ है, जीरो दशमलव, तो यहाँ एक ही जगह बस खाली आठ रख देना, बस एकदम छोटा सा ट्रिक है, छोटा सा इसका ट्रिक है, बस याद रखने की जरूरत है। तो सातवें का ऑप्शन नंबर ए कहां से होगा भैया? वीएल मौर्य साहब क्या कर रहे हैं? सचिन यादव एट सेवन एट्टी सिक्स भी ए बता रहे हैं, ए कहां से आ गया मेरे भाई, ए कहां से आ जाएगा? सी नंबर, सी नंबर होगा, ऑप्शन नंबर सी। तरीका इसका क्या है सॉल्व करने का? अगर तरीके की बात करें तो zero point seven, zero point seven seven, zero point seven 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 N terms तक, एन टर्म्स तक हमारा, तो ये क्या हो जाएगा सात बट्टे दस, सात बट्टे दस का स्क्वायर, सात बट्टे दस पर पावर तीन एंड सो ऑन। तो पहले सात हम कॉमन लेते हैं तो क्या आ जाएगा एक बट्टे दस, seventy seven, seven seventy seven, eleven by ten square, one hundred eleven by ten cube, N terms तक हमारा। अब क्या करते हैं, नाइन से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देते हैं, तो ये हो जाएगा नौ बटे दस, निन्यानवे बटे दस का स्क्वायर, नौ सौ निन्यानवे बटे दस का क्यूब एंड सो ऑन। अब इसको जीपी में बनाएंगे तो सात बटे नौ, नौ बटे नौ को क्या लिख सकते हैं, एक माइनस एक बटे दस, एक माइनस एक बटे दस का स्क्वायर, एक माइनस एक बटे दस पर पावर तीन प्लस एक माइनस एक बटे दस पर पावर एन हो गया हमारा। अब तो क्या आ जाएगा, seven by nine, one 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 N बार तक है तो एन हो गया one by ten, one by ten square से लेके वन बाई टेन पर पावर एन तक आ जाएगा। ये हमारा क्या हो गया, ये seven by nine N minus one by ten, one minus one by ten पर power N, one minus one by ten. GP का फर्स्ट टर्म भी वन बाई टेन हमारा, ठीक, और ये भी कितना, कॉमन रेशियो भी वन बाई टेन ही है हमारा। इसी को सॉल्व कर लिया तो क्या आ जाएगा, सात बटे नौ एन माइनस एक बटा नौ और वन माइनस टेन पर पावर माइनस एन। नौ हम बाहर ले लें तो सात बटे इक्यासी nine N minus one minus minus plus ten पर पावर एन हमारा, यही ना। तो ये हमारा मतलब प्रॉपर वे है तो ये करने का, प्रॉपर है तो ये करने का है हमारा। लेकिन इतना हमने क्या ट्रिक ही आपको लिखाया है छोटा सा, बस क्या क्या था ये बस याद रखना, zero point A, zero point A, zero point A N times तक है हमारा। तो A by eighty one nine N minus one plus ten पर पावर माइनस एन, ए की जगह हमने सात रख दिया, एन की जगह क्या रख दिया, बीस रख दिया, काम हो जाएगा हमारा। क्लियर है? अब समझ में आया? VL Maurya maths and physics सब भूल गए हैं सर, तो और काहे मजदूरी कर रहे हैं। चार महीना से आप लोग कह रहे थे कि फिर से ब्रह्मास्त्र शुरू कीजिए, फिर से ब्रह्मास्त्र शुरू कीजिए, लेकिन ब्रह्मास्त्र में कितनी मेहनत लगती हो तो हमारा दिल गवाही देता है, मिलना जाना कुछ नहीं होता है। तो आप लोग चुनाव में बहक ना जाए, बस इस मजबूरी में किया गया क्योंकि सितंबर अक्टूबर तक परीक्षा होनी है, तो एक बार रिदम में लाने का प्रयास ये किया जा रहा है कि सारे लोग रिदम में आ जाएं, चुनाव में ना बहकें। क्लियर है सबका? चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ें। X plus root three Y बराबर रूट थ्री की दिशा में जाती हुई एक प्रकाश की किरण x अक्ष पर पहुंचकर परावर्तित हो जाती है, तो इस परावर्तित किरण का समीकरण क्या है? मतलब ये x स्ट्रेट लाइन है, x axis से रिफ्लेक्ट होने के बाद इस लाइन का इक्वेशन क्या होगा? X axis के बाद रिफ्लेक्ट होने के बाद इसका इक्वेशन क्या बनेगा? इस लाइन का एक्स एक्सिस से रिफ्लेक्शन अगर हो जाए तो इक्वेशन क्या होगा, ये आपसे पूछ रहा है। जल्दी से एक बार बताएं क्या होगा। एकदम आसान सा सवाल, एकदम आसान सा सवाल है, जल्दी से एक बार बताइए। क्वेश्चन नंबर एट का क्या है? क्वेश्चन नंबर एट का क्या होगा आंसर, जल्दी से बताएं। देखें कौन लोग बताते हैं। आठवें का बी नंबर बता रहे हैं अयोध्या प्रसाद जी। अयोध्या प्रसाद जी ने बी बताया है, और लोग भी जल्दी से बताएं।
यस, तो क्या होगा, एकदम आसान सा सवाल, रिफ्लेक्शन वाले फार्मूले के चक्कर में पड़ने नहीं है। एक्स एक्सिस के रिस्पेक्ट में कह रहा, तो बस y की जगह माइनस वाई रख देना है हमारा, तो x माइनस रूट थ्री बराबर रूट थ्री वाई, कौन सा ऑप्शन नंबर बी। देखो और टिक लगाओ वाला सवाल है, देखो और टिक लगाओ वाला सवाल है हमारा। अगर y अक्ष के सापेक्ष प्रतिबिंब पूछे किसी का भी, चाहे सर्किल भी पूछ सकता, पैराबोला भी पूछ सकता, लाइन भी पूछ सकता, पॉइंट भी पूछ सकता, तो अगर y अक्ष के सापेक्ष पूछे तो बस x की जगह माइनस एक्स रिप्लेस कर दीजिए। X की जगह सापेक्ष, x के सापेक्ष पूछे तो y की जगह माइनस वाई कर दीजिए। Y बराबर x के सापेक्ष पूछे आपका तो क्या करना है, x की जगह y कर देना है, y की जगह x कर देना है हमारा। और y बराबर माइनस एक्स के सापेक्ष पूछे तो x की जगह y और y की जगह x तो करना है, साथ ही साथ दोनों में माइनस लगा देना, साथ ही साथ दोनों में माइनस लगा देना होता है आपका। तो बहुत पूछता है ये भी सवाल, बहुत पूछता है आदमी, लंबे के लगाने के चक्कर में पड़ जाता है, ठीक। और होता है मुश्किल से दो चार सेकंड का सवाल आपका, बमुश्किल दो चार सेकंड का सवाल। के के उन मानों की संख्या जिनके लिए निम्न समीकरण निकाय k plus one x plus eight y is equal to four k, k x plus k plus three y is equal to three k minus one का कोई हल नहीं है, ठीक। मतलब k के कितने वैल्यूज के लिए इस सिस्टम ऑफ इक्वेशन का नो सॉल्यूशन है, ठीक है। Find the number of values of k, find the number of values of k for which this, this system of equations has no solution. इस निकाय का कोई हल ना हो, ये पूछ रहा है। अरे धर्मेंद्र भैया, डाइस वाले में का डाइस है एक तो क्या है, अब पेंट करना था आपको, तो जब डाइस क्या है, क्यूब है हमारा, तो क्यूब तो सारे दीवार तो एक ही जैसा है ना, तो लाल पीला हरा नीला जिसको मर्जी हो उसको जैसे रंग दो, तो एक ही तरीके से तो रंगा जा सकता है। हाँ, क्यूबाइड अगर होता, मतलब क्या होता, क्यूब का फेस का लेंथ अलग अलग होता, तब ना कुछ बुद्धि लगाते। तो सारे तो एक ही टाइप के हैं, सभी जब एक ही टाइप का, फैक्टोरियल सिक्स अपॉन फैक्टोरियल सिक्स यानी कि वन हमारा आंसर वन। इसमें सोचना क्या है, जैसे दीवार ही है, छह दीवार है हमारा, पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण का कोई चक्कर नहीं है हमारा। क्यों मतलब, या जैसे कहते हैं क्या, लूडो वाला है, लूडो का जो पासा है हमारा, क्यूबाइड है हमारा। अब एक जगह लाल कर दें, एक जगह पीला कर दें, तो पहचान पाओगे कौन वाला लाल फेस है, कौन वाला पीला फेस है हमारा, उसका तो कोई चक्कर ही नहीं है। क्यूब तो सब एक जैसा रहता है हमारा, सारे फेस, तो आंसर वन इसलिए बताया था हमने। <clears throat> चलिए इससे रिलेटेड नहीं था, किसी ने व्हाट्सएप पे पूछा था तो वही वो चर्चा कर रहे हैं कि सर आंसर वन कैसे आएगा। मैंने आंसर वन दिया था, बाकी लोग पता नहीं क्या क्या लिख रहे थे, तो हमने वही पूछ रहा बच्चा भाई आप लोग कंफ्यूज मत हो जाइए कि कहां से आ गया क्यूबाइड वाला हमारा नाइन्थ का बी। हाँ तो क्या हो जाएगा, नो सॉल्यूशन के लिए क्या कॉन्सेप्ट था कि a one x plus b one y plus c one बराबर जीरो और a two x plus b two y plus c two बराबर जीरो। नो सॉल्यूशन कब आएगा, जब a one by a two is equal to b one by b two हो, लेकिन c one by c two ना हो, मतलब पैरेलल होना चाहिए। मतलब क्या होना चाहिए, पैरेलल। तो यहां पर करेंगे तो क्या आएगा, k plus one upon k, eight upon k plus three but not equal to four k upon three k minus one. तो इन दोनों को अगर हम सॉल्व कर लें तो क्या मिल जाएगा, k square plus three k, four k plus three बराबर एट के हमारा। तो k square minus four k plus three बराबर जीरो। तो k का मान एक वन मिल जाएगा और एक कितना तीन मिल जाएगा, एक वन मिल जाएगा, एक तीन मिल जाएगा। ठीक, तो कितना नंबर ऑफ सॉल्यूशन पूछ रहा, तो k की ऐसा ना हो कि दो लगा दें, ऐसा ये ये सवाल फिर फंसाने वाला है। K का दो वैल्यू मिल तो गया, दो आंसर में दिख भी गया तो दो लगा के चले आए, तो ये गलती मत करिएगा, ये गलती आप मत करिएगा, क्योंकि यहां तीसरा भी कंडीशन है। तो अगर k का मान वन रख देते तो चार बटे दो ये भी तो दो आ जाता, मतलब उस केस में आ जाता a one by a two is equal to b one by b two is equal to c one by c two. तो अगर तीनों प्रोपोर्शनल है हमारा तो उस केस में क्या इनफाइनाइट सॉल्यूशन हो जाता है, मतलब a one by a two is equal to b one by b two is equal to c one by c two के केस में क्या होता है, इनफाइनाइट हल सॉल्यूशन होता है, इनफाइनाइट सॉल्यूशन। लेकिन यहां क्या पूछ रहा, कोई हल नहीं है, तो k का मान वन रखेंगे तो ये भी दो, तीन रखेंगे तो ये भी दो आएगा, ये भी दो आएगा और ये भी दो आ जाएगा, तो तीनों दो दो हो गया, तो ये वाला कंडीशन लग जाएगा ना। तीन रखेंगे तो चार तीन बारह और बाई आठ, बारह बटे आठ ये नहीं आएगा बराबर, तो k का वैल्यू केवल कितना होगा, तीन होगा। K का वैल्यू कितना होगा, केवल तीन होगा। तो k का वैल्यू नहीं पूछ रहा, यहां फिर गलती कर सकते हैं, k का मान तीन लगा के चले आए, लेकिन सवाल में k का मान नहीं पूछ रहा, k के कितने मानों के लिए होगा ये पूछ रहा। तो k के केवल कितने मान के लिए, केवल एक मान के लिए। ये सवाल थोड़ा सा आसान है लेकिन फंसाओ वाला है, जल्दीबाजी में तो जरूर बता देते।
सर यूट्यूब पर उस क्वेश्चन को पढ़ा था तो उसका आंसर तीस बता, कौन बता रहा तीस भैया? क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी या परमुटेशन कॉम्बिनेशन है, एक शब्द का हेर फेर हो जाता तो आंसर बदल जाता है। तब आप कौन से क्वेश्चन की बात कर रहे हैं हमको किस क्या पता, या किसी दूसरे टीचर को या हम अपने आप को या दूसरे को ऐसे हम कैसे जस्टिफाई कर सकते हैं भाई? हाँ क्लियर है, समझ गए? के का मान एक नहीं ले सकते, केवल तीन ले सकते हैं, तो आंसर क्या होगा? बी। बड़ा आसान सा सवाल है, लेकिन जल्दीबाजी में गलती होने वाला सवाल है। सबसे पहले तो गलती यही कि एक और तीन दो ठो आंसर लगा दिए। कुछ लोग कहेंगे एक रख के देख लिया, एक तो सेटिस्फाई नहीं किया, तीन कर रहा है, अच्छा के का मान तीन तो जल्दीबाजी में तीन लगा करके चले आएंगे, लेकिन यहाँ के का वैल्यू नहीं पूछ रहा, के के मानों की संख्या पूछ रहा है हमारा। क्लियर है? वन नहीं ले सकते, वन रखेंगे तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन हो जाएगा, वन रखेंगे तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन आ जाएगा हमारा। तो नौवें का भी समझ गए सब लोग, या कोई दिक्कत है किसी को? जल्दी से एक बार बताएं, समझ गए सब लोग या कोई समस्या है प्लीज जल्दी से बताइए, तब फिर अगले सवाल की ओर चलें। जल्दी से बताइए तो फिर अगले सवाल की ओर बढ़ा जाए। हाँ शिखा रानी जी एकदम सही। चलिए दसवें नंबर की बात करें, यदि समीकरणों x square plus two x plus three बराबर जीरो तथा a x square plus b x plus c बराबर zero, a b c belongs to real number का एक मूल उभयनिष्ठ है, तो a is to b is to c क्या होगा? इन दोनों समीकरणों का एक मूल उभयनिष्ठ है तो ए अनुपात बी अनुपात सी कितना होगा? ये महाझंडूबाम टाइप का सवाल एकदम, लेकिन पूछा हुआ सवाल, महाझंडूबाम टाइप का लेकिन पूछा हुआ सवाल। जल्दी से एक बार बताएं क्या होगा दसवें नंबर का। क्वेश्चन नंबर टेन तो उम्मीद करते हैं तुरंत बता देंगे सब लोग, तुरंत ही सब लोग बता देंगे। जल्दी से बताया जाए भाई दसवें का। हाय भगवान, हाय भगवान, क्या करत हो भाई? तो साफ साफ चीख चीख के कह रहा कि मैं ए हूं, ए हूं, ए हूं, कहां बी के चक्कर में पड़े हो? Answer A, answer number A. इतना अयोध्या कौन से? अब एक्स स्क्वायर इसकी बात करेंगे तो इसका root x square plus two x plus three बराबर जीरो, तो क्या हो जाएगा? B square minus four a c इसका कितना है? चार माइनस बारह लेस देन जीरो ना, तो इसके रूट्स क्या आएंगे? इमेजिनरी आएंगे। इमेजिनरी रूट्स हमेशा पेयर में होता है। इमेजिनरी रूट्स क्या होता है? हमेशा उभयनिष्ठ मतलब कॉमन, उभयनिष्ठ मतलब कॉमन होता दिव्यांशी जी, ठीक है। तो एक रूट तो कभी कॉमन आ ही नहीं सकता, क्योंकि क्या होता है कॉम्प्लेक्स रूट्स हमने क्या बताया, अगर एबीसी रियल हो, अगर एबीसी रियल हो हमारा वास्तविक संख्या हो सारे कॉन्फिशिएंट, तो उस केस में क्या कॉम्प्लेक्स रूट्स जो होता है वो हमेशा पेयर में ही होता है। बताए थे ना अभी हाल फिलहाल भी जो नए बच्चे क्वाड्रेटिक पढ़ाए भी हैं, ठीक। एक जन्म नहीं सातों जन्म तक, जन्म हमारा तुम्हारा साथ है जन्म जन्म तक, तो रहेगा तो दोनों रहेगा या तो दोनों में से कोई नहीं रहेगा हमारा, ठीक। चले कर देंगे, कर देंगे। यहां पूछ रहा है if equation x square plus two x plus three is equal to zero and a x square plus b x plus c is equal to zero has a common root, has a मतलब इन दोनों इक्वेशन का एक रूट कॉमन है, then a is to b is to c, the a is to b is to c क्या है ये आपसे पूछा जा रहा था। तो एक रूट तो कभी कॉमन हो ही नहीं सकता, जब भी होगा दोनों रूट कॉमन, और दोनों रूट कॉमन होने का क्या कंडीशन है, a one x square b one x plus c one बराबर zero, a two x square plus b two x plus c two is equal to zero has both roots common, both roots common when, कब होता है condition, a1 by a2 is equal to b1 by b2 is equal to c1 by c2। दोनों रूट्स के कॉमन होने का यही शर्त है, यही कंडीशन है, तो यही हमने लगा दिया यहां। तो क्या आ जाएगा, a upon one b upon two c upon three, यानी a is to b is to c one is to two is to three. देखो और टिक लगाओ, एक सेकेंड वाला सवाल है, एक सेकेंड। राहुल गिरी जी सर सैटरडे को क्यों नहीं पढ़ाए? सैटरडे को थोड़ा प्रभु राम के दर्शन करने चला गया था भाई, अयोध्या चला गया था, ठीक, बुढ़ापा आ गया है ना, बुढ़ापे में तो आप लोग छोड़ देंगे हमें, तो प्रभु राम के भरोसे ही तो रहेंगे, राम जी ही तो कुछ करेंगे। आपका तो रिजल्ट आ जाएगा, सेलेक्ट हो जाएंगे तो हमको भूल जाएंगे, गए अब हो गया गुरु जी, अब क्या मतलब है, ठीक। तो कुछ आगे की तैयारी भी तो करनी पड़ेगी ना। तो राम के शरण में, श्री राम, प्रभु श्री राम के शरण में चला गया था आगे भविष्य को देखते हुए। चलिए, इसलिए नहीं पढ़ाया था भाई, इस सैटरडे को चलेगा, ठीक, इस सैटरडे को चलेगा आपका, परेशान ना हो ये, ठीक है। चलिए, तो 10 का दम का पहला कहानी खत्म। कल हम लोग 10 के दम का दूसरा देखेंगे, 10 के दम का दूसरा देखेंगे, ठीक। ऐप पे जल्दी जल्दी जितना जल्दी हो आप ज्वाइन कर लेंगे, आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा, ठीक है। अभी बहुत कम है शुरुआती बच्चों के लिए, बाद में फिर कहते हैं आप लोग सर कंसेशन कर, तो फिर ना करेंगे, तो फिर आप समझ लीजिएगा उसको।
चलिए, तो इस नंबर पे कॉल करना है छियानवे अट्ठाईस पंचानवे बिरानवे सैंतीस। ठीक, अभी आपका मात्र नाइन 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 में हो रहा है, नाइन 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 में, लेकिन यही कल परसों तक हमें उम्मीद लगता है ये फोर्टीन नाइन नाइन ना हो जाए आपका। ठीक, ये शुरुआती के लिए है तो नाइन अभी बहुत सारा लगभग आधा है। ठीक, तो आप चाहें तो बाकी सैटरडे को यूट्यूब पे एज इट इज फ्री में जैसे चल रहा है वो चलता रहेगा, बीच बीच में भी चलता रहेगा आपका। सैटरडे वाला तो ऑलरेडी है आपके पास, साथ ही साथ एकलव्य बैच भी आपके पास है, लेकिन आप खुद से उसमें ढेर सारे प्रैक्टिस पेपर डाले गए, कुछ और अभी नए डाले जाएंगे, उतना अगर लग गया होगा तो फिर डाले जाएंगे। तो एकलव्य अगर आपने नहीं भी एडमिशन लिया है तो आप कर सकते हैं, एकलव्य बैच से दे सकते हैं। हाँ, लाइव इसमें लाइव जुड़े रहने से थोड़ा सा एक फायदा होगा, एक रिदम में आप बने रहेंगे, क्योंकि एग्जाम होना है, EMRS है, बीपीएससी है आपका, UPTGT PGT है आपका, वो भी एकदम, क्योंकि नया नया आयोग बना है, अब मान के चलिए कि बहुत दिन नहीं होगा, आपको बात चाहे जो भी लगे, आप जो भी कहें, लेकिन अब डिले UP TGT PGT में नहीं होगा कि कोई भी चीज जब नया गठन होता है तो अपने आप को दिखाने के चक्कर में वो चीजों को जल्दी जल्दी करते हैं, जल्दी जल्दी, तो हो सकता है कभी भी आपका हो सकता है एग्जाम डेट आ सकता है। ठीक है, इसके लिए आप तैयार रहेंगे आप। चलिए, जय हिंद जय भारत। सर फी कितनी है, लिख तो दिया भाई, अब कैसे फी बताई जाती है। ठीक, चलिए, जय हिंद जय भारत।